वो साल 2021 था और 2023 था। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में भारत की टीम 2021 में भी पहुंची, जो पहली बार ये फॉर्मेट आया था, और 2023 में भी पहुंची। 2021 में विराट की कप्तानी में बुरी तरीके से ढेर किया था न्यूजीलैंड की टीम ने 8 विकेटों से। 2023 में रोहित शर्मा कप्तान थे, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में कोशिश की और फिर फाइनल में भारत पहुंचा और ऑस्ट्रेलिया ने 2023 में रोहित शर्मा की कप्तानी में इंडिया को 200 प्लस रन से फाइनल में हरा दिया। 2023 विराट को रोहित शर्मा के लिए बहुत बुरा इसलिए साबित हुआ कि वो दोनों टाइटल अपने नाम कर सकते थे उस साल, लेकिन ऑस्ट्रेलिया ने पूरी तरीके से हावी रही इंडिया पे। 2023 का वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप ले लें या 2023 का वर्ल्ड कप ODI ले लें, यानी कि वनडे इंटरनेशनल ले लें। ODI में इंडिया ने 19 नवंबर को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ हाथों शिकस्त पाई रोहित शर्मा की कप्तानी में। अब 2025 का वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप है, ठीक है, आप इंडिया बना जरूर बना, अच्छी बात है, that's a good sign कि इंडिया T20 का चैंपियन तो जरूर है। तो क्या इंडिया वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का चैंपियन होगा, ये देखना पड़ेगा 2025 में। सीन ये है कि इंडिया को जिन दो टीमों ने ढेर किया था वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2021-2023 के फाइनल में, उन दोनों से इंडिया अब टकराने वाली है अगले ही चंद दिनों के अंदर, यानी कि चंद महीने में। वो ऐसे कि बांग्लादेश के खिलाफ जब सीरीज एंड होगी टेस्ट सीरीज, उसके बाद इंडिया का मुकाबला होना है न्यूजीलैंड से, उसके बाद इंडिया का मुकाबला होना है जो सीरीज होनी है ऑस्ट्रेलिया से। ऑस्ट्रेलिया से सीरीज टफ इसलिए है कि ऑस्ट्रेलिया में जाके खेलना पड़ेगा, और टफेस्ट सीरीज इसलिए कि ऑस्ट्रेलिया को वो याद है, गाबा टेस्ट याद होगा ऑस्ट्रेलिया को, वो चांद तारे दिखाएगी इंडिया अब दोबारा से या नहीं, क्योंकि बदला ले सकती है टीम इंडिया और बदला लेने का टाइम भी है। वर्ल्ड और वनडे इंटरनेशनल में बदला तो ले लिया था न्यूजीलैंड से, उनको सेमीफाइनल में नहीं पहुंचने दिया था, सेमीफाइनल में हरा दिया था, अच्छी तरह मुझे याद है। लेकिन वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का बदला वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के लिहाज से लिया जाता है, ये अभी इंडिया और न्यूजीलैंड के खिलाफ जब टेस्ट सीरीज शुरू होगी तो पता चलेगा। अच्छा साइन है, अच्छा मौका है। अभी दलीप ट्रॉफी भी हो रही है, दलीप इसी की तैयारी हो रही है। To be very honest, India ने ये पूरा नजर आ रहा है, उनका फोकस नजर आ रहा है कि दलीप ट्रॉफी में जिस तरह उन्होंने 4 ABCD India team बनाई है, इंडिया ABCD, उसमें प्लेयर्स रखे हैं, ठीक है, विराट रोहित तो नहीं है और बुमराह को ज़ाहिर इस्तेमाल ज़रा सही से कर रहे हैं, शामी की इंजरी का मसला है, लेकिन वहाँ ईशान किशन हो जाए, वहाँ और प्लेयर्स हो जाए, पंत हो जाए, KL Rahul हो जाए, ये सब खेलते हुए नजर आ रहे हैं। इसी तरह स्पिनर्स हो जाए, ठीक है ना, Kuldeep Yadav हो जाए या अक्षर पटेल हो जाए, ये सब भी खेलते हुए, सिराज हो जाए, ये सबको मौका दिया जा रहा है और देखने के लिए कि किस में कितना दम खम है, चाहे वो सरफराज खान हो, चाहे वो शुभमन गिल हो, चाहे वो जायसवाल हो। क्योंकि टीम इंडिया का फोकस ये नजर आ रहा है कि बदला लेना है और बदले को इस तरह लेना है जिस तरह उनके वो डायरेक्ट वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचे। आपको भी पता है कि न्यूजीलैंड को हरा के, ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हरा के इंडिया के पॉइंट्स काफ़ी अच्छे हो जाएंगे। और काफ़ी पॉइंट्स अच्छे होने का मतलब यह है कि एक तरफ एक साइकोलॉजिकल जो है ना, एक सब जो दिमाग में जो प्लेयर्स को ज़रूरत होती है ना, वो साइकोलॉजिकल मेंटली जो है ना एक सपोर्ट मिल जाएगी कि हाँ बड़ी टीमों को हमने हरा दिया और हमने अपने बदला पूरा किया। प्रॉब्लम ये है कि मैं बोल तो रहा हूँ, तो क्या इंडिया में इतना दमखम है कि वो न्यूजीलैंड को टेस्ट सीरीज हरा सके? क्या इंडिया में इतना दमखम है कि वो ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में हरा सके? क्योंकि हाँ, गुरूर ज्यादा है, तकब्बुर को में नहीं जाना चाहिए। हाँ, कॉन्फिडेंट रहिए, गुरूर में मत जाइए। बुमराह का कॉन्फिडेंट आपके पास जरूर है, बुमराह वर्ल्ड क्लास बॉलर, इसमें कोई शक नहीं है कि बुमराह ने अपनी इंजरी के बाद जिस तरह की बॉलिंग की है और जिस तरह के आगे ताबड़तोड़ हमले किए हैं, चाहे वो टेस्ट मैच हो जाए, चाहे वो वनडे इंटरनेशनल हो जाए, चाहे वो T20 हो जाए, बुमराह बुमराह है। शामी की वापसी किस तरह होती है, ऑस्ट्रेलियन पिचेस जरूर सपोर्ट करती हैं। असल मसला कहाँ खड़ा खड़ा होता है कि ऑस्ट्रेलियन बैटर्स कितने तगड़े हैं या इंडियन बॉलर्स के सामने वो तगड़े तो हो जाएंगे, लेकिन इंडियन बैटर्स ऑस्ट्रेलियन बॉलर्स के सामने कैसे करेंगे, ये सबसे बड़ा इम्तिहान है। इसीलिए टीम इंडिया की जो पूरी जो मैनेजमेंट है, यानी कि बीसीसीआई ने फैसला किया है गंभीर साहब की कप्तानी में, अब तो मॉरिकल भी उनके फास्ट बॉलर हो चुके हैं कोच, तो फैसला ये किया गया है कि दलीप ट्रॉफी में ऐसे ऐसे प्लेयर्स को चुना जाए जो कि आगे चल के इनको फायदा दे, खासतौर पर टेस्ट क्रिकेट जो हो रही है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के लिए। मुकाबला अच्छा है, होने वाला है, अक्टूबर में शुरू है, फिर नवंबर में मुझे अच्छी तरह याद है ऑस्ट्रेलिया से सीरीज है, तो मजा आएगा जरूर, लेकिन थोड़ा टफेस्ट होगा क्योंकि इतना आसान नहीं है ऑस्ट्रेलिया को जो है वो जी ऑस्ट्रेलिया में हराना। और ये अच्छा इंटेंट नजर आने वाला है मुझे, क्योंकि ये जो अब अगली जो बस समझिए ना, अब जो सीरीज शुरू हो रही है ना, सितंबर से जो शुरुआत हो रही है ना, ये बहुत टाइट शुरुआत होगी। बस 40-15 अब समझिए 30 से 35 दिन का गैप रह गया है। इंडिया सीरीज खेलेगा बांग्लादेश से, उसके बाद आ जाएगी न्यूजीलैंड से, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया से, तो ये है ज़रा टफेस्ट टाइम। और किसकी सिलेक्शन होती है गंभीर का असल इम्तिहान ये है। रेड बॉल क्रिकेट में बहुत बड़ा फर्क है और अपने होम सरजमीन पे तो आप खड्डे बना लो, कुछ कर लो, खड्डे करवा लो, वहां पे तो आप जीत जाओगे। दूसरे ममालिक में अवे जाके खेलने में बहुत मुश्किल काम होता है। ये असल इम्तिहान है टीम इंडिया का। और कहने वाले तो कह रहे हैं कि टीम इंडिया आराम से मार देगी। आप अपनी राय का इजहार कीजिएगा, आपको क्या लगता है कि टीम इंडिया में इतना दमखम है कि रेड बॉल में वो ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया की सरजमीन पर हराएगी, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का बदला लेगी, world cup one day international का बदला लेगी? ये आने वाला वक्त बताएगा। अपनी राय का इजहार।